स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास टेंथ का 1.4 का पार्ट टू है, जिसमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि पहले वाला जो क्वेश्चन दिया था, मतलब इससे पहले हम पार्ट वन में पढ़ाए हैं, उसमें दिया था उसी जैसे कि ये संख्या जो दिया हुआ है, जो क्वेश्चन दिया हुआ है, उनको टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग में देना था। तो दूसरे क्वेश्चन में इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ रहा है। तो उसमें दे रहा है क्वेश्चन क्या है, write down the decimal expansion of those rational number in question one above which have terminating decimal expansion. ठीक है, तो ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि इसमें से डेसिमल लिखना है, जो संख्या दिया हुआ है, जो क्वेश्चन दिया हुआ है, इस क्वेश्चन में हम लोगों को डेसिमल निकालना है। किनका निकालना है? तो टर्मिनेटिंग जो दे रहा है, जो परिमेय संख्या है, उन्हीं का हम लोग टर्मिनेटिंग का ही हम लोग डेसिमल में निकालना है। ठीक है, तो हम लोग पढ़ते हैं इसको। तो देखिए ये वाला यहाँ पे क्वेश्चन दे रहा होगा, वो वो क्वेश्चन दे रहा होगा। क्वेश्चन ये है, देखिए हम लोगों को इसमें कल हम लोग पढ़े थे, कल मतलब अगले इससे पहले वीडियो हम ये पढ़े थे कि टर्मिनेटिंग कौन कौन से हैं। तो टर्मिनेटिंग देखिए कौन कौन से हैं हमारे में। एक ये हो गया टर्मिनेटिंग फर्स्ट वाला, फर्स्ट, सेकेंड, ये आसान था, इसको नहीं निकालना है, इसको निकालना है। इसमें देख लीजिए, इसको, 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 इसको नहीं निकालना है, ये निकालना है, फिर ये निकालना है, फिर इसको निकालना है, इसको निकालना है। ठीक है, जो हमारे पास टर्मिनेटिंग शब्द होंगे, टर्मिनेटिंग मतलब शांत जो क्वेश्चन होंगे, उन्हीं लोगों को शांत डेसिमल में जो होगा उन्हीं उन्हीं का हम लोग निकालेंगे कि दशमलव में निकालेंगे। ठीक है, डेसिमल में निकालेंगे। तो इसमें बस one two three four five six, six question है, इसका ही हम लोग डेसिमल में निकालेंगे। ठीक है, तो पहले हम लोग को इसको लगाए थे कैसे, ये देख लीजिए। इसको हम लोग लगाए थे तेरह बटा थर्टी वन टू फाइव। ठीक है, तो इसको हम लोग ऐसे लगाए थे कि ये तेरह और जो हर होता है, हर मतलब डिनोमिनेटर, हर जो होता है, हर का गुणनखंड, हर का गुणनखंड, जब हम गुणनखंड निकालेंगे तो देखिए इसका three one two five, five से कटाएंगे सीधे कटेगा ही, फिर फाइव से एक सौ पच्चीस, फिर फाइव से ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव से और फाइव से, जब तक कटाएंगे तब तक यहाँ पे वन ना आ जाए, ठीक। तो देखिए one two three four five, यानी कि पाँच के पावर में पाँच है, ठीक है। तब हम क्या करेंगे, <clears throat> ये तो समझ में आ गया कि यहाँ पे पाँच के पावर पाँच है, ठीक। तो हम लोगों को इस, इस फॉर्मेट में ले लें, इसको बना दिया जाए इस फॉर्मेट में, टू का पावर एन इंटू फाइव का पावर एन, ठीक। चाहिए हम जो भी मान लेंगे, जो भी चीज़ मानेंगे, तो इनको हम लोग फाइव का पावर फाइव हो गया, तो अब इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे, अतः, ठीक है, थर्टीन और फाइव का पाइव पावर फाइव, और कौन ऐसा चीज़ जिससे गुणा करें तो टेन हो जाए, मतलब ये पाँच गुणे दो अगर कर देंगे तो टेन हो जाएगा। तो इसका पावर इस पे भी वन है, इस पे भी वन है, तो इसको हम लोग पावर फाइव में टू का पावर फाइव से अगर गुणा कर देंगे तो हमारी वो संख्या आ जाएगी। और जितना हम नीचे गुणा करेंगे उतना ही भी अंश में भी हम लोग गुणा कर देंगे, ठीक। तब देखिए <clears throat> हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा भाग नहीं करना पड़ेगा, इसी के वजह से हम लोग ऐसा चेंज कर दे रहे हैं इसका रूप, नहीं तो इसमें हम लोग भाग देंगे भाग प्रक्रिया से, तो भाग प्रक्रिया जब देंगे तो उसमें ज़्यादा लेंदी होगा और यहाँ पे आसान हो जाएगा। तब इसको देखिए, दो को पाँच बार गुणा करना है, दो गुणे दो गुणे दो, तो दो दूनी के चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, इसका मतलब कि ये तेरह गुणे बत्तीस हो जाएगा। और ये पाँच का पावर, पाँच इंटू टू का पावर फाइव हो जाएगा, ठीक। तो ये पाँच दूनी दस हो जाएगा, तो यानी कि दस का पावर पाँच, ठीक है। ये बात ध्यान रहे, यहाँ पे इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं दस का पावर पाँच। जब भी किसी संख्या में दशमलव जब आता है, मान के चलिए कोई संख्या है, मान लीजिए टू पॉइंट फाइव है, तो ये दशमलव हटाने के लिए इस दशमलव के जगह पे एक लिख देंगे, जो जितना जी इधर बाकी है उसको जीरो लिख देंगे, तो ये हमारी वो संख्या आ जाएगी। उसी तरह से ये दस का पावर पाँच है, इसमें जब हम लोग जीरो हटा, जीरो को हटा करके जैसे दस का पावर पाँच है तो यानी एक दो तीन चार पाँच, इतना हमारा ये संख्या हो जाएगा। और इसी संख्या से इसमें हम लोग भाग दे देंगे, तब इसका आंसर ये होगा। देखिए ये देखिए तेरह दूनी छब्बीस दो और तेरह तीन उनतालीस और दो इकतालीस। कितना अंक देख रहा है, पाँच अंक पे, तो हम लोग पाँच अंक one two three four five यहाँ दशमलव लगा देंगे तो हमारी ये आंसर हो जाएगा zero zero four one six. ये जल्द से लग रहा है और आराम से भी लग रहा है, ठीक है।
अब हम लोग पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टू। देखिए सेवनटीन एट, ठीक है, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि सेवनटीन बटा टू का पावर थ्री। तो इसको जो संख्या हम डिनोमिनेटर में अगर जिस संख्या से गुणा करेंगे उतने का ही हम लोग हर में या नोमिनेटर में भी हम लोग उतने का गुणा करेंगे। तो इसको पावर देखिए थ्री है, तो इसको हम लोग फाइव पावर थ्री कर देंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव का पावर थ्री, यानी कि पच्चीस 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 एक सौ पच्चीस, जैसे five into five into five, तो पच्चीस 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 एक सौ पच्चीस। इसका मतलब कि अगर हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं <clears throat> सेवनटीन इंटू एक सौ पच्चीस बटा ये देखिए दो का गुणे पाँच और पावर में तीन है, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं <clears throat> टेन का पावर थ्री। अब इसको गुणा करेंगे, सत्रह पच्चे पचासी, सत्रह दूनी चौंतीस और आठ, चौंतीस और आठ बयालीस, चार और सत्रह कम सत्रह चार इक्कीस, ठीक। अब संख्या देखिए तीन अंक पे है, तो तीन अंक पे हम लोग दशमलव लगा देंगे, तो ये हमारी आंसर आ जाएगी, ठीक है। बात को समझिए, अगर जित जिस संख्या में जिस संख्या से अगर हम लोग टेन का गुणा करें, जैसे मान लीजिए इसको मल्टीपल में टेन का बना रहे हैं तो दो पचे दस, लेकिन उतने ही पावर में जितने ही पावर का है उतने ही पावर में हम लोग गुणा करेंगे, और जितना डिनोमिनेटर में अगर गुणा करेंगे उतना ही हम लोग अंश में भी या नोमिनेटर में भी गुणा करेंगे तो संख्या आ जाएगी, ठीक। और उसके बाद से ये जो संख्या आ जा रही है उसके बाद हम लोग इसको गुणा कर लेंगे, गुणा करने के बाद ये टेन का पावर थ्री से भाग दे देंगे तो हमारी संख्या आ जाएगी, आंसर ये होगा आंसर, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। ये था वन टू, ये टू था, अब फोर पढ़ेंगे। इसमें हम लोग वही क्वेश्चन पढ़ रहे हैं जो टर्मिनेटिंग में है, ठीक है। तो इसको पढ़ते हैं, ये वाला, ये हो गया फोर फिफ्टीन सिक्स, ठीक है। तब हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं पंद्रह का बटा इसको सोलह को मतलब फैक्टर करेंगे, इसको तोड़ेंगे, देखिए <clears throat> आठ सौ दो से फिर चार दो से करेंगे तो चार सौ, फिर दो से करेंगे तो ये ये हो जाएगा दो सौ, फिर दो से करेंगे तो ये सौ, फिर दो से करेंगे तो पचास, दो से करेंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस, अब पच्चीस दो से नहीं जाएगा तो अब पाँच से कटाएंगे तो ये पाँच हो जाएगा, फिर पाँच से कटाएंगे तो हमारी संख्या एक आ जाएगी। तो देखिए one two three four five six, one two three four five six, यानी कि टू का पावर सिक्स इंटू फाइव का पावर टू। तो कौन ऐसा संख्या इसमें जोड़ दें कि ये सिक्स के बराबर हो जाए। तो इसके साथ अगर हम लोग इसके साथ फाइव का पावर फोर अगर गुणा कर देंगे इसके साथ, तो ये संख्या सिक्स हो जाएगी, ये भी संख्या सिक्स हो जाएगी, और जितना हम लोग नीचे में हर में जितने अंश जितने का गुणा करेंगे उतने ही हम लोग अंश में भी गुणा कर देंगे, ठीक। तो <clears throat> हमारी संख्या इस तरह से आ जाएगी। अब हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको देखिए इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, पंद्रह गुणे पाँच के पावर चार और बटा ये दो का पावर पाँच, दो का पावर छः और पाँच का पावर छः। तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि दो का और टू इंटू फाइव का सिक्स पावर, ठीक। तो पाँच दो दस हो जाएगा, छः यहाँ पे छः हो जाएगा। अब इसको हम लोग गुणा करेंगे तो देखिए ये जो फाइव पे चार पावर है तो यानी कि चार बार गुणा करेंगे पाँच को, पाँच फाइव को, तो ये हो गया पच्चीस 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 एक सौ पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस। इसका मतलब ये पंद्रह fifteen into two six two five upon two into five का पावर सिक्स, ठीक। अब हम लोग इसको गुणा करेंगे तब ये होगा पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पंद्रह दूनी तीस सात सैंतीस और पंद्रह छक्का नब्बे और तीन तिरानवे, ठीक। ये संख्या आ गई हमारे ये गुणा करने पर। अब देखिए ये जो आ, इसका मान होगा टेन का पावर सिक्स, ये मान दिया हुआ है, तो सिक्स का सिक्स का जीरो बार जाएगा, सिक्स जीरो हो जाएगा ऊपर, तो one two three four five six ये संख्या आ जाएगी, तो ये हमारी संख्या हो जाएगी इतना, यही आंसर होगा इसका। हम लोग इस तरह से इसलिए लगा रहे हैं कि जल्द से जल्द लग जाए। अगर हम माने पंद्रह में सोलह सौ से अगर भाग देंगे, जैसे भाग विधि से अगर लगाएंगे तो हमको लगाने में बहुत समय लगेगा। तो इसका जो पैटर्न है कि टू का पावर एन इंटू फाइव का पावर एन में अगर शांत में आ रहा है तो इनको आपस में जब हम लोग गुणा करेंगे तो ये पाँच दूनी दस हो जाएगा, ये पावर जुट जाएगा, पावर वही हो जाएगा, ठीक। तो क्यों ना हम लोग इसी को आसान बना करके इस तरह से इस मेथड से लगा दिया जाए, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे ये वाला question seven six, question number six, ठीक है, वो हो गया। तो यहाँ से तो आप लोगों को यही पता चल रहा है, देखिए तेईस यानी कि थर्टी टू ट्वेंटी थ्री, टू का पावर थ्री इंटू फाइव का पावर टू। तो इसमें एक एक और फाइव से गुणा कर दें कि इसके बराबर हो जाए, टू के पावर थ्री के पावर के बराबर हो जाए, तो फाइव को पावर वन। तो जब ये जब भी कोई भी संख्या जैसे ए इंटू ए अगर होगा तो ए का पावर टू हो जाता है, ठीक है। इसमें ये जो संख्या होती है ये आपस में जब ये गुणा होगा, ये एक बेस जब भी गुणा होगा तो बेस सेम रहेंगे तो गुणा होगा, जब गुणा होगा तो ये जो ये संख्या ये जुट जाएगी। तो इसको हम लोग वन प्लस वन करेंगे तो ए का पावर टू हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से इसमें भी है, तब इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं ट्वेंटी थ्री, और जितना गुणा किए हैं नीचे से तो उतना में हम अंश में भी गुणा करेंगे, तो ये फाइव से, ठीक है। और ये हो गया टू इंटू फाइव का पावर थ्री, ठीक। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं टेन का पावर थ्री। तब इसको लगाएंगे तो पाँच तिहाई देखिए तेईस, तेईस गुणे पाँच और टेन का पावर थ्री। तब इसको हम लोग तीन पच्चीस पंद्रह को पाँच हासिल एक और पाँच दूनी दस एक ग्यारह, तीन का है तो यहाँ पे, अतः ये परिमेय संख्या है और ये टर्मिनेटिंग है, दशमलव में ये चीज़ हम लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे अगला क्वेश्चन। देखिए ये वाला टर्मिनेटिंग है, इसको पढ़ेंगे, इसको हमको लगाना ही नहीं है, ऐसे कि इस क्वेश्चन में जो दे रहा है, क्वेश्चन में यही दे रहा है कि टर्मिनेटिंग को हम, टर्मिनेटिंग को ही हम लोग दशमलव में निकालना है, ठीक है, डेसिमल में निकालना है, तो इसको लगाएंगे, ठीक है। तो सिक्स का पावर सिक्स अपान फिफ्टीन, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं <clears throat> two into three into five into three, इस तरह से तो इससे कट जाएगा तो बराबर में हो जाएगा टू अपान फाइव। आसान दिखा रहा है तो हम लोग उसमें गुणा भाग कर देंगे, तो टू में से अगर फाइव का भाग देंगे तो दशमलव से जाएंगे तो जीरो हो जाएगा, तो पाँच चौके बीस, बीस चार बार, ठीक, तो यानी कि इसका मान हो जाएगा दशमलव चार, ठीक। जब भी ये संख्या आ रही है, जैसे आवर्ती अनावर्ती, टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग, आवर्ती अनावर्ती, ठीक है, ये क्या होता है इसके बारे में हम लोग अध्ययन करें। तो देखिए पहले तो किसी भी संख्या में, मान लीजिए फर्स्ट है, किसी भी संख्या में अगर टू के पावर एन में है, यम में है, तब वो संख्या जैसे two into two into two, ठीक है, दशमलव, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, तो ये होगा हमारा शांत, मतलब टर्मिनेटिंग, ठीक है, ये टर्मिनेटिंग होगा। फिर इसी तरह से दूसरा हो गया फाइव का पावर में अगर यम हो जा रहा है, ठीक है, डा डा डा, तब ये भी शांत होगा, ठीक, शांत मतलब टर्मिनेटिंग में होगा, ये बात हमेशा ध्यान रहे। अब देखिए तीसरा, अगर इन दोनों को साथ में जोड़ लिया जाए, गुणा कर लिया जाए, टू का पावर यम इंटू फाइव का पावर यम, तो जैसे देखिए two into two into two dot, फिर गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच डॉट डॉट, ठीक, तब ये होगा, तब भी हमारा ये शांत होगा, शांत मतलब टर्मिनेटिंग, ठीक है। अब देखिए ये तो शांत हो गया, ये शांत हो गया। अब अशांत में दो पार्ट होते हैं, उसमें क्या करना है, पहले क्या होगा, ये पांचवा चौथा, देखिए टू के पावर में, जैसे टू के पावर में यम हो जाए और इसके साथ थ्री फाइव सेवन एलेवन से अगर गुणा हो जा रहा है, यहाँ पे ये गुणा हो जा रहा है, तो ये तो दोनों ठीक है, लेकिन ये संख्या नहीं, नहीं है, इसीलिए यह जो होगा यह अशांत होगा, और <clears throat> जिसमें ये फाइव होगा, फाइव और टू होगा, वो होगा अशांत में आवर्ती, नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग जिसमें इसको हम लोग अशांत आवर्ती कहेंगे, ठीक है। जिसमें ये टू होगा फाइव होगा वो हमारा अशांत आवर्ती होगा। और इसमें एक और हो गया टू के power m into five into seven into eleven, ये भी संख्या ये जो होगा ये भी अशांत आवर्ती ही होगा, ठीक है, ये भी अशांत आवर्ती भी होगा। अब उसके साथ एक और आ गया, ये देखिए <clears throat> अगर इसके साथ फाइव का पावर टू चाहे फाइव का power m into seven eleven three thirteen, ये अगर संख्या आ रहा है तो अब भी ये अशांत आवर्ती होगा, ठीक। अब एक और चीज यहाँ पे, ठीक है, तब देखिए इसके साथ सिर्फ ये आएंगे, मतलब जो अभाज्य संख्याएं हैं seven into three into five नहीं, three into eleven into thirteen, ये अभाज्य संख्या जो भी आएंगी ये जो होगा नॉन टर्मिनेटिंग में, ये जो आवर्ती है इस पे अनावर्ती हो जाएगा, अनावर्ती, ठीक है। तो यहाँ तक तो आप लोगों को समझ में आया, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को विशेष तौर पे ध्यान होगा, और इस चीज़ को अगर आप लोग पैटर्न से जान गए तो इसको लगाना आसान हो जाएगा, ठीक है। जय हिंद।